नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं Clicktoday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रिजल्ट्स को लेकर के, साथ ही जो है pg admission को लेकर के। बिहार विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर की ओर से जो है बस यही खबरें दी जा रही होती हैं कि रिजल्ट जो है सुधार किया जा रहा है, रिजल्ट जो है अब जारी किया जा रहा है, लेकिन ऐसा कुछ देखने को मिलता नहीं है। जैसा कि आपको मैं बता दूं कि पूर्व में रिपोर्ट दिया गया था 2021 से 24 सेशन वालों का part 2 का रिजल्ट जो है समय रहते निकाल दिया जाएगा, लेकिन बिहार विश्वविद्यालय अपनी नाकामी को हमेशा छुपाने के लिए दूसरा जो है कुछ नया जो है फंडा लेकर के आ जाती है। जैसे कि आपको हम बता दें, पिछले हफ्ते घोषणा में ये बताया गया कि 2021 से 24 सेशन का जब रिजल्ट आएगा तो जो स्टूडेंट का part 2 में रिजल्ट शो नहीं कर रहा है, क्योंकि वो प्रमोटेड हो गए थे किसी कारणवश, तो उनका रिजल्ट अभी फाइनल वाले मार्कशीट के साथ शो नहीं कर रहा होगा, तो अभी part 2 का रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद जो है उन लोगों का मार्क्स वहाँ शो करने लगेगा अगर वो पास हो जाएंगे तो। वहीं दूसरी ओर 20 तारीख से इन्होंने pg admission के लिए जो है पोर्टल खोलने का निर्णय ले लिया है। अब यहाँ पे वैसे छात्र एवं छात्राएं फंस जा रहे हैं जिनका रिजल्ट किसी कारणवश या तो part 3 में pending है या फिर part 2 के मार्क्स नहीं आने की वजह से pending है। अब छात्र एवं छात्राएं जब अपना रिजल्ट लेकर के यूनिवर्सिटी को जा रहे हैं तो वहाँ पे उनको बस इस रूम से उस रूम, उस रूम से इस रूम दोहराया जा रहा है, कोई भी हल जो है नहीं दिया जा रहा है। अब ऐसा सिर्फ एक स्टूडेंट्स के साथ नहीं है, दर्जनों भर ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके साथ ये परेशानियां हैं। वो लगातार या तो कमेंट कर रहे होते हैं हमारे पास कि भैया थोड़ा रिज़ल्ट ठीक करवा दीजिए या सर थोड़ा रिज़ल्ट ठीक करवाना है, कैसे होगा क्या होगा। मैंने आपको आज तक सिर्फ प्रोसेस ही बताया है, कभी भी किसी को पर्सनली ऑन ग्राउंड जा कर के जल्दी रिज़ल्ट ठीक करवाने की कोशिश नहीं की है। कई बार कोशिश की भी है तो होता क्या है वहाँ पे कि सब आपको दलाल समझ लेंगे और उसके बाद वो आपको ये बोलेंगे कि तुम पैसा लेते हो इससे या फिर तुम पैसे लेकर के काम कर रहे हो, ऐसी चीज़ें होती है। इसलिए मैं कभी भी किसी के पर्सनली बुलाने पे यूनिवर्सिटी नहीं गया हूँ। तो आपको अपना रिजल्ट अगर ठीक करवाना है तो मैंने कई बार बोला है कि अगर आपका part 1 क्लियर है, अभी क्लियर हो गया है, part 3 में मार्क्स नहीं जुड़ा है उसका, नवीन सर को खोजिए, नवीन सर को खोज करके रिक्वेस्ट कीजिए कि सर हमारा रिजल्ट ऑनलाइन में ठीक कर दीजिए, जिससे कि आप ऑनलाइन वाला प्रिंट लेकर के एटलीस्ट pg का तो नामांकन कर पाएंगे, नहीं तो फिर आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। ये सारे जो है समस्याएं उत्पन्न हो रही है। बस विश्वविद्यालय यही कह रही है कि रिजल्ट ठीक कर दिया जाएगा, कर्मचारियों को समझ नहीं आ रहा है। एक्चुअली समझ में ना नहीं आने की बात नहीं है, यहाँ बात सीधा सीधा आता है कि बिचौलियों का बीच में चाहिए बहुत लोगों को पैसा, आप 500 रुपये दो, 1000 रुपये दो, आपका रिजल्ट ठीक हो जाएगा। आप पैसे दे करके घर को निश्चिंत चले आते हैं, पता चलता है कि हफ्ता दिन हो गया, 10 दिन हो गया, 15 दिन हो गया, लेकिन रिजल्ट आपका अभी तक के सुधार नहीं हुआ है। आप फिर कॉलेज या फिर उस जिसको आपने पैसा दिया उसका चक्कर काटिएगा, उसको कॉल करके बोलिएगा, वो आपका या तो फ़ोन नहीं उठाएगा या आपका फ़ोन कट कर देगा, बोलेगा मीटिंग में है, बिजी है, ऑफिशियल काम चल रहा है। यही चीज़ें होती आ रही हैं और ये समस्या अभी ख़त्म नहीं होने वाली है, ये समस्या आगे आने वाले समय में और बढ़ने वाली है, क्योंकि जब तक ये सुधार नहीं लाया जाएगा इस सिस्टम में, रिजल्ट pending होता रहेगा और रिजल्ट कभी-कभी जानबूझ करके भी pending करवाया जाता है।
ये मैं काफ़ी ज़्यादा ही सच बोल रहा हूँ, ये मुझे पता है, लेकिन विश्वविद्यालय में ये चीज़ें होती है, ये मुझे भी पता है और ये छात्र एवं छात्राओं को भी पता है। अब इस खबर खबर के ऊपर जो अखबार के खबर के ऊपर नज़र अगर डालें तो part 2 के अधूरे रिजल्ट से जो है नौकरी को आवेदन नहीं कर पा रहे छात्र, ठीक है। बी आर बी में जो है 300 छात्रों का जो रिजल्ट फंसा हुआ है, इवन तो 300 नहीं है, इससे भी ज़्यादा ज़्यादा जो है अभी रिजल्ट फंसे हुए हैं। ये तो सिर्फ एक छोटा मोटा आंकड़ा दिखा करके बस बताया जा रहा है कि कम ही रिजल्ट pending है। मार्कशीट पर नहीं चढ़े चढ़ाए गए हैं प्रैक्टिकल में नंबर, part 3 पास कर गए फिर भी जो है रिजल्ट नहीं हुआ है ठीक, क्योंकि उनका किसी एक पार्ट का मार्क्स नहीं दिख रहा है या फिर किसी एक सब्जेक्ट का मार्क्स गायब है। अधूरे रिजल्ट लेकर के जो है छात्र एवं छात्राएं काट रहे हैं चक्कर। तो विश्वविद्यालय में बस यही अभी चल रहा है कि आप यूनिवर्सिटी आइए, अपना एप्लीकेशन जमा करिए फॉरवर्ड करा करके, जब ठीक होना होगा वो होगा, वो एक फाइल में बंद करके रख दिया जाता है, वो नवीन सर तक कभी-कभी पहुंच भी पाता है, कभी-कभी नहीं भी पहुंच पाता है, और एप्लीकेशन का ऐसे करके अंबार लग जाता है। एक बार आपने एप्लीकेशन दिया नहीं ठीक हुआ, दोबारा बोला जाएगा फिर से एप्लीकेशन दो, फिर तिबारा बोला जाएगा, ऐसे ही जो आपका एप्लीकेशन सिर्फ जमा होता रह जाएगा। कई बार पैसा भी दीजिएगा फिर भी नहीं सुधार हो पाएगा। मैं आपको हमेशा यही बोलता हूँ, नवीन सर को आप खोजिए और उनसे रिक्वेस्ट करके अपना रिजल्ट ठीक करवा लीजिए। किसी एक पेपर में अगर मार्क्स छूटा हुआ है तो वो फिर आपका नवीन सर तो नहीं ठीक कर पाएंगे, आपको बस एग्जाम कंट्रोल से मिल करके जो आपका part 2 में अगर मार्क्स मिसिंग है या फिर part 1 में मिसिंग है तो वहाँ पे आप जा करके डॉक्यूमेंट जमा कर दीजिए कि सर मेरा फलाने फलाने सब्जेक्ट में जो है मार्क्स नहीं जुड़ा हुआ है। ऐसा करने के बाद आपको आश्वासन दिया जाएगा 10 से 15 दिन का रिजल्ट ठीक हो जाएगा। उतने दिन में हो सकता है कई एग्जामिनेशन के आपके फॉर्म छूट जाएं, कई प्रतियोगिता वाली परीक्षाओं का जो है आपका फॉर्म भरना रह जाए, उससे यूनिवर्सिटी को कोई लेना देना नहीं है। अगर आपकी बहुत ऊपर की पैरवी होगी तो मे भी आपका रिजल्ट जो है जल्द से जल्द सुधार हो जाएगा, नहीं तो आपको इंतज़ार करने के अलावा कुछ नहीं हासिल होने वाला है। अभी part 2 का रिजल्ट नहीं आया 21 से 24 सेशन का, उनका रिजल्ट भी नहीं देने का कई कारण है कि अगर वो रिजल्ट देते हैं तो पहले अभी जो part 3 का रिजल्ट जो pending हुआ पड़ा है उसके साथ इसका रिजल्ट भी क्लैश हो जाएगा। छात्रों की भीड़ की संख्या विश्वविद्यालय में इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी, विश्वविद्यालय में फिर तालाबंदी होगा, काम में रुकावट आएगा। रिजल्ट जारी किया जा सकता है 21 से 24 सेशन वालों का इस माह के 24 तारीख से पहले, यानी कि 23 तारीख को सैटरडे है, शाम को जारी किया जा सकता है। 23 तारीख को यह भी घोषणा किया जाएगा कि 24 से लेकर के 1 जनवरी तक विश्वविद्यालय व कॉलेज पूर्ण रूप से बंद रहेंगे। इस बीच अगर आपका रिजल्ट आता है तो अगर उसमें कुछ गड़बड़ियां भी है तो आप उसको सुधार नहीं करवा सकते हैं। और इस बार भी जो है कई ऐसे छात्र छात्राएं हैं जो पीजी के नामांकन से वंचित रह जाएंगे। ये तो मैंने आपको सच्चाई बताई है, क्योंकि विश्वविद्यालय जो है हर बार यही कहती है रिजल्ट हम जारी कर रहे हैं, रिजल्ट हम ठीक कर रहे हैं, बट वैसा कुछ होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा होता है। लगातार छात्र छात्राओं के कमेंट्स आ रहे होते हैं और वो पूछ रहे होते हैं, और हमारे पास सिर्फ यूनिवर्सिटी और कॉलेज भेजने के अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं होता है, क्योंकि कोई कम्युनिकेशन चैनल ही नहीं है जिससे कि हम कम्युनिकेट कर पाएँ कि इस बच्चे का ये रोल नंबर है और इस सब्जेक्ट में उनका जो है रिजल्ट नहीं आया है। क्योंकि यहाँ पे ऑन ग्राउंड पे अगर आप जाके देखिएगा तो जितना भी काम होता है वो ऑन पेपर ही होता है, और ये ऑन पेपर होने की वजह से ये पेपर्स कहाँ रखा जाते हैं, किस फाइल में चले जाते हैं, ये खोजने में भी समस्याएं उत्पन्न होती है विश्वविद्यालय को। कहीं ना कहीं ऑनलाइन लाने की ज़रूरत है विश्वविद्यालय को। धीरे धीरे सुधार हो भी रहा है, लेकिन फिर भी लाचारी जो है वो आपकी बनी रहेगी। तो जिनका भी रिजल्ट pending है वो यही करे कि इस हफ्ते भर में ठीक करवा ले। अगर नहीं करवा पाते हैं तो आपको फिर कम से कम 5 से 7 दिन का इंतज़ार तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि विश्वविद्यालय कॉलेज बंद रहेगी। तो ये अपडेट आप सभी को देना था। पीजी का जो है यहाँ पे नोटिस आपको देखने को मिलेगा, जिसमें कि बताया गया कि सभी छात्र एवं छात्राओं को सूचित किया जाता है कि स्नातकोत्तर सत्र 23 से 25 में नामांकन हेतु आवेदन प्राप्त करने के लिए जो दिनांक 20/12/2023 से यानी 20 दिसंबर से लेकर के 10 जनवरी तक जो है आपका फॉर्म भरा जाएगा। इसके बीच में आपका कट ऑफ भी तय होगा। आपका कॉमर्स का यानी एमकॉम का कट ऑफ हमेशा से हाई जाता रहा है, तो एमकॉम का कट ऑफ हाई जाएगा इस बार। फिर बात अगर हम कर ले बाकी सब्जेक्ट्स की तो उसमें थोड़ा कट ऑफ कम रहता है। इकोनॉमिक्स वगैरह में सीट खाली रहते हैं, मैथ्स में सीट खाली रहते हैं, तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं आपका कौन सा सब्जेक्ट है, या फिर नीचे पूछ सकते हैं कि कट ऑफ कितना जाता है आपके ऑनर्स सब्जेक्ट का। M A, M S C, M com में 3 में अभी जो नामांकन शुरू होने वाला है, 20 तारीख से पोर्टल खुल जाएगा और 10 जनवरी तक ये जो है नामांकन प्रक्रिया चलेगा। इसके बाद आपका first merit list, second merit list, seat बचा तो थर्ड मेरिट लिस्ट भी जारी किया जाएगा। तो ये सारे रिपोर्ट जो कि मैंने आपको बता दिए हैं। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी अतिरिक्त सवाल है, सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके पूछ ले। आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।